राधे राधे एप्रिवन आप सभी लोगों को दिवाली की हारदिक शुपकामनाएं मा लक्षमी की कृपा आप सभी लोगों पर सदेव बनी रहे हमारे हिंदु धरम का सबसे महत्पून पर्व होता है दिवाली और दिवाली पूजन के लिए आपको क्या-क्या समान चाहिए आज की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं तो देखे सबसे पहले तो आपको दिवाली पूजन के लिए चोकी लगानी होती है आप चाहे तो बड़ी अच्छे से प्रॉपर चोकी भी लगा सकते हैं नहीं तो आप छोटी सी भी कोई पट्टा बगारा रखके मातराने को विराजमन करके पूजा कर सकते हैं और इस तरह का कलेंडर आप जरूर से ले ले जिसमें आपको सरस्ती माता, लक्ष्मी माता, गनपती भगवान, शोडश मातरी का और कुबेर भवान सभी का चितर मिल जाता है तो ये भी बहुत अच्छा रहता है दिवाली वाले दिन इस लक्ष्मी और भगवान गनपती की मूर्थी तो देखे आप चाहे तो मिट्टी की ले सकते हैं या तो धातु की ले सकते हैं कुछ लोग तो अपनी जो पुरानी होती है धातु की उसी की बारबर पूजा करते हैं कुछ लोगों के यहां पर रिवाज होता है कि मिट्टी की नहीं जरूर लानी है, तो अगर आप कहां कंपल सरी हो, तो आप नहीं ले लिजिएगा, साथी में हम ले लेंगे रोली, चावल, और चावल आप टूटे वे बिल्कुल ना लें, साथी में हम यहां पर मोली, कलावा ले लेंगे पूजन के लिए, और कलश वगरा स्थापना करते हैं, इसलिए चावल हमें थोड़े से ज़ादा लगते हैं, तो फिर आप थोड़े से ज़ादा ही लीजिएगा, क्योंकि हम अस्टदल कमल वगरा भी बनाते हैं, उसके साथ साथ हम यहां पर गुलाल ले लेंगे, अभीर लेंगे, और यह आपको पूजा की दुकान पर असाने से मिल जाता है, साथी में देखें, इतर ले लिजिएगा, मातरलक्ष में बहुत ज़्यदा प्रसन होती हैं, खुश्बुख वाली चीज़ों से अकर्शित होती हैं, तो इतर जरूर ले लेंगे, उसी के साथ हम कपूर ले लेंगे, कपूर आर्ती के लिए भी चाहिएगा हमें, साथी में देखें, गंगहल लेंगे हम ठोड़ा शुद्धी करन करने के लिए अपने, कलश में डालने के लिए भी जनेव ले लें आप, और यहाँ पर दो जनेव ले जेगा, एक गनपती गवान video के लिए और एक में एक अपने कलश में ले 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 हम नेए, मैं हमने, कुछ समान ले लेगे के जो हमें कलश में होते हैं तो देखें आप 5, 7, 11, 21 कितने भी ले सकते हैं तो इनका पहले पूजन किया जाता है उसके बाद इने साल भर के लिए सम्हाल की रखा जाता है माता लक्ष्मी की कृपा के लिए साथी में हम धूप ले लेंगे और आप अगर चाहें तो इस दिन हवन कर सकते हैं तो तो आप अगर आपके घर के खंड जोत वगरा है तो उसमें जला लें नहीं तो कटोरी में भी आप लगा सकते हैं लेकिन एक दिया जो है आपको पूरी रात भर के लिए चाहिए होता है उसी के साथ सा देखिए हम यहां पर अनाज लेते हैं तो इस तरह से आप पांच अनाज साथ अनाज ले सकते हैं तो आपकी रसोई में ही असानी से आपको यह सब मिल जाएंगे जैसे साबु धनिया है और बाजरा है गेहू है मक्का है जों है काले चने है साबुत मूंग है तिल है और धनिया तो आप धंतेरस वाले दिन जरूर से खरीद के लाएंगे ही आप कलश थापना करने के लिए हमें कलश चाहिएगा, बाजरे आप चाहिए तो ने बीर लेसके हैं तो किसी दातू का अयरे अपने घर का आप मिठी का नया भी ले सकते हैं विखेव नारियल कीो है और नारियल पर चाहिए तो कलावालला पेट दें नहीं तो आप एक चु पट्eting के दोड़ने के लिए तो आप चाहे हो थे लिए के लिए के लिए ऐसे लोग खुली पना पार सकते हैं, तो आप cents यह सब्सक्रीक में चाहिए के लिए दिवाल है निज्य लेट्ट Industry bell आप अपने घर में कितनी सजावट कर लें चायनीज लड़ी के साथ और जो लाइटे आती हैं लेकिन जो दिवाली का त्योहार दियों से होता है वो किसी से नहीं होता और इस तरह से अगर आप दिवाली पूजन करते हैं तो आपकी वज़े से किसी और के घर में भी बहुत अ आप अज़े से केसर डालके मातरानी के लिए खिर बनाए नहीं तो आप कोई भी सफेद रंकी मिठाइ ले सकते हैं उसके रीतुफल पांच ले ले दो ले ले तो अपने हिसाब से आप फल जरूर से ले ले उसी के साथ सा देखें यहां पर हम कुछ फूल ले ले लेंगे तो मातरानी के पूजन में हो सके तो आप कमल का फूल जरूर से लें अगर आपको मिल जाए नहीं तो आप गुलाब का ले सकते हैं तो जो भी अच्छे से अच्छे फूल आप एकत्रित कर सके मातरानी के पूजन के लिए आप जरूर से ले फूल माला ले सकते हैं अगर आपक आप राग्षमी दीपक प्रजलित करेंगे दिवाली दिन तो फिर आप पान के पते दो ले लिजेगा धन तेरा साले दिन और दिवाली वाले दिन मोर पंक भी जरूर से खरीद के लाया जाता है और पहले मातरानी को पूजा में अर्पित भी किया जाता है बहुत अच्छा र का पत्ता ले सकते हैं चाहे तो दो तिन चीज़े ले लें तो यह पे हम स्वाक का समानוס्वी हो जो भी सामान चॉली भी समान खरीदा होगा शाहे वो भगविश का आपने समानीी चाहे था तुका पितल्लिका था जुछ यापने खरीदा हो तो वह आप आप अज पूजन में पहले लाई हुई उस चीज का पूजन करेंगे दिवाली वाले दिन, और उसके बाद आपको उसे यूज में लाना होता है, साथी में देखिए आप कुछ दक्षना जरूर से रखें पूजा के लिए, तो अपने यथा शक्तियनुसार हम कुछ दक्षना रख लेंगे, और लक देखिए इसके अलावा आप चाहें तो कितनी भी समगरी को बढ़ा सकते हैं, आप मिठाईयां और बढ़ा लें, साज और समान इतना और बढ़ा सकते हैं, बाकि जो बेसिक समगरी है वो तो इतनी लगती ही है, और आप बिल्कुल ही सरल तरीके से पूजन करना चाहते हैं, तो उसका वीडियो भी चैनल पे है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं, वैसे हिंदू का सबसे महत्पून पर्व होता है दिवाली, तो इसे जितना धूम धाम से मनाएंगे, माहलक्ष में उतनी ही प्रसन होती है, उनके कृपा उतनी ही होती है, और दिवाली का पूजन कैसे कर स दिवाली के बाद आप गोबर्धन पूजा कैसे करेंगे, सभी का वीडियो चैनल पे आ चुका है, तो आप उन्हें भी जरूर देखिएगा, सभी की में एक प्लेलिस्ट पनाके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, और अगर वीडियो आपको पसंद आती हैं, थोड़ी बहुत भी यूसफुल लगती हैं, तो जादा से जादा शेयर कीजेगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमली के साथ, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा, लाइक शेयर करना बिल्कुल भी और भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा, और आप सभी लोगों को दिवाली पर्व की हार्दिक शुबकामनाय मालक्ष्मी आपके घर में अंधन की बरक्कत बनाए रखे, तो फिर मिलूंगी आप लोगों से किसी और वीडियो के साथ, तब के लिए जै सियाराम, राधे राधे, जै मालक्ष्मी